जीत के साथ टीम इंडिया ने रखा वर्ल्ड कप में अपना पहला कदम, कांप गए बड़े बड़े खिलाड़ी, उड़ गए शाहीन शाह अफरीदी की नींद, टेंशन में आ गए बाबर आजम। आईपीएल में छक्के चौकों की बारिश करने वाले बड़े बड़े खिलाड़ी भी मैदान छोड़कर भागे। पैसे के लिए नहीं बल्कि अब देश के लिए खेलेंगे देश के सूरमा। शर्मा जी ने बनाई पहली बार ऐसी टीम, पक्का हो गया इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत जीतेगा। खत्म हो गई बल्लेबाजी की झंझट, गेंदबाजी में भी तूफान खड़ा कर रहे हैं भारतीय खिलाड़ी। किसने समझाया, किसने बताया, किसने दिया था प्लेइंग इलेवन में इन खिलाड़ियों का नाम? अमेरिका में टी ट्वेंटी का तूफान खड़ा करने से पहले युवराज सिंह ट्रॉफी लेकर पहुंचे मैदान। रोहित शर्मा के कानों में कुछ ऐसा कहा कि शर्मा जी तूफान बन गए। टीम इंडिया की धमक देखकर बड़ी बड़ी टीमें घबरा गई। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया ने जीत से अपना पहला कदम रखा। उधर पाकिस्तान अभी से बेचैन हो गया है। बड़ी बड़ी टीम, बड़े बड़े खिलाड़ी, हर कोई परेशान है कि आखिर टीम इंडिया की सबसे कमजोर कड़ी इतनी मजबूत कैसे हो गई। कप्तान रोहित शर्मा को किसने प्लेइंग इलेवन की लिस्ट बनाकर दी थी? गेंदबाजी से लेकर बल्लेबाजी तक अब टीम इंडिया में किसी चीज की कमी नहीं है। आज की रिपोर्ट में हम आपको बारीकी बताने वाले हैं, जिसे जानकर बड़ी बड़ी टीमें घबराई हुई हैं। हमेशा से टीम इंडिया का सबसे वीक पॉइंट टीम की बैटिंग लाइनअप, गेंदबाजी में टीम इंडिया हमेशा आगे रहती है। इस बार टीम इंडिया ने ऐसी प्लेइंग इलेवन बनाई कि अब कोई भी टीम आ जाए टीम इंडिया के सामने टिक नहीं पाएगी। अभी पिछले दिनों टीम इंडिया के पूर्व ऑलराउंडर इरफान पठान ने भी अपनी प्लेइंग इलेवन बनाई थी और ऐलान करके कहा था कि कप्तान रोहित शर्मा अगर इस टीम के साथ उतरेंगे तो टीम इंडिया के सामने कोई भी टीम हो इस टीम का सामना नहीं कर पाएगी। ऐसा ही देखने को मिला। ओपनिंग करने रोहित शर्मा के साथ आज विराट कोहली मैदान पर आए तो लोगों के होश उड़ गए, क्योंकि ऋषभ पंत जिस फॉर्म में चल रहे हैं उसे देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि अब टीम इंडिया का सबसे वीक पॉइंट मजबूत हो गया, क्योंकि बल्लेबाजी लाइनअप टीम इंडिया के पास आखिरी छोर तक मौजूद है। टीम इंडिया के टी ट्वेंटी में धमाकेदार पहली जीत पर आप मुबारकबाद दीजिए। फिर हम आपको बताते हैं कि मैच में असली खेल क्या हुआ, जिसकी वजह से लोगों ने कह दिया कि इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारत का होगा। टीम इंडिया ने जीत के साथ मिशन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की शुरुआत कर दी है। पांच जून को आयरलैंड के खिलाफ मुकाबले में भारतीय पेसर्स आयरलैंड के लिए काल साबित हुए। वहीं बल्लेबाजी में रोहित शर्मा आयरलैंड की धज्जियां उड़ा बैठे। टीम ने आठ विकेट से आयरलैंड की टीम को धूल चटाकर हुंकार भर दी। कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और भारतीय गेंदबाज भूखे शेर की तरह आयरिश बल्लेबाजों पर हावी नजर आए। पहले बल्लेबाजी करने उतरी आयरलैंड की टीम पत्तों की तरह बिखरती नजर आई। अर्शदीप सिंह ने अपने दूसरे ओवर में दो बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। इस टीम की तरफ से सर्वाधिक रनों की पारी गैरथ डेलानी ने खेली, उन्होंने 26 रन बनाए। भारत की तरफ से तेज गेंदबाजों ने कुल आठ विकेट अपने नाम किए, जिसमें अर्शदीप सिंह ने दो, बुमराह ने दो, सिराज ने एक, जबकि हार्दिक ने तीन विकेट झटके। बेहतरीन गेंदबाजी के चलते आयरलैंड की टीम महज छियानवे रन बनाने में कामयाब हो सकी। टीम इंडिया की तरफ से कप्तान रोहित शर्मा के जोड़ीदार के रूप में विराट कोहली नजर आए। रन मशीन कोहली महज एक रन बनाकर ही पवेलियन लौट गए, लेकिन हिटमैन ने आयरलैंड को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। रोहित शर्मा ने महज सैंतीस गेंदों में तीन छक्कों और चार चौकों की बदौलत बावन रन की बेहतरीन पारी खेली। उनका साथ ऋषभ पंत ने दिया। युवा बल्लेबाज ऋषभ पंत तीन नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरे। विरोधी टीम जिस पिच पर संघर्ष करती नजर आ रही थी, उसी पिच पर ऋषभ पंत का बेबाक अंदाज देखने को मिला। उन्होंने तीन चौके और दो छक्कों की मदद से 26 गेंदों में 36 रन की पारी खेली। पंत ने छक्के से इस मैच को फिनिश किया। टीम इंडिया अगला मुकाबला पाकिस्तान के खिलाफ 9 जून को खेलेगी।